हेलो फ्रेंड, मैं आज आपको बताती हूँ primix से सब्ज़ी कैसे बनती है। मैंने यहाँ तेल डाल दिया है क्योंकि मुझे सब्ज़ी को कुक करना है। अगर आपको सब्ज़ी को कुक नहीं करना तो आप इसे उबाल भी सकते हैं। मैं यहाँ सब्ज़ी को सेलो फ्राई करती हूँ। अगर आपको और अच्छी चाहिए तो इसे डीप फ्राई करनी है, अगर जल्दी चाहिए तो, नहीं तो कितने लोगों को उबाल के भी काम चलता है तो उबाल भी लेते हैं। पर मैं यहाँ सेलो फ्राई कर रही हूँ, बस मुझे सब्जियाँ कुक चाहिए। अगर आपको पनीर डालना हो तो, तो और पाँच मिनट में वो सब्जी रेडी होती है। मैं क्या करूँगी, यहाँ पर चलाते हुए थोड़ा नमक डाल दूंगी। सब्जी में नमक डालेंगे तो बहुत जल्दी कुक होगी। मुझे सब्जी के अनुसार ही डालना है नमक, क्योंकि primix में ऑलरेडी नमक रहती है। और मैं यहाँ ढक के कुक करूँगी। नमक डालने के बाद मैं धीरे धीरे कुक कर रही हूँ लो फ्लेम पे, ताकि अच्छे से कुक। हाँ, मैं कुकिंग क्लास देती हूँ, इसलिए मेरे पास primix की क्लास रहती है। तो ये मेरे घर की खुद की बनी हुई primix है, जो कि मैं इस primix से आप 10 से 15 सब्जियां आराम से बन सक, बना सकती हैं, जो चाहे बना सक सकती। मैं ये primix सिखा सकती हूँ, लेकिन मुझे कमेंट चाहिए बहुत से ज़्यादा से ज़्यादा, तभी मैं ये primix सिखा सकती हूँ कि ये primix बहुत बेस्ट होता है। देखिए, मैंने कढ़ाई में 2-3 चम्मच तेल डाल दिया और यहाँ मैं एक जार में ली हूँ टमाटर। टमाटर को मैंने अच्छे से, कच्चे टमाटर को मैंने प्यूरी कर लिया है और इसे तब तक कुक करेंगे जब तक ये पूरी अच्छे से तेल ना छोड़ दिए। ये primix की सब्जी आप जल्दीबाजी में सुबह लंच में दे सकते हैं बच्चों को। देखिए, यहाँ मैंने लिया है 50 ग्राम primix, वहाँ डाली हूँ मैंने 100 ग्राम पानी और उसे अच्छे से मिला के मैं बगल में रख दूंगी, ताकि जब तक मेरे टमाटर कुक हो रही तब तक मेरी primix अच्छे से मिक्स हो जाए। अचानक गेस्ट आ गए, ऑफिस में लेट हो गया, कभी आप बाहर से घूम के आए, जल्दी जल्दी में खाना बनाना है, उसके लिए काम आता है। मतलब बहुत से कामों में आपको आती है primix. मेरे पास एक नहीं 20-25 primix सब्जी वाली primix है। तो देखिए, यहाँ पर तेल छूट गई अच्छे से टमाटर की। अब मैं यहाँ डालूंगी अपनी ग्रेवी, यानी यानी primix में जो पानी डाला हुआ है वो मैं डालूंगी यहाँ। और इसे डालने के बाद मैं लगभग 5 से 7 मिनट कुक करूंगी, जब तक ये अच्छे से यहाँ पर तेल ना छोड़ दे। अगर मेहमान भी खाएंगे तो ये नहीं बोलेंगे कि हाँ आपने क्या ये primix से बनाया। कभी कल तो मेरे बच्चे भी नहीं परख पाते हैं कि primix से बना है कि कैसे बनाया है। अधिक से अधिक इसको बच्चों के लंच के लिए तैयार करके रखती हूँ कि उनको, उनको अचानक स्कूल में जाने के लिए कभी लेट हो जाती है। तो देखिए, यहाँ पर पूरी अच्छे से तेल छूट गई। मैं यहाँ कुक किया हुआ डाली हूँ सब्जी, मिक्स सब्जी। अगर आपको नहीं है सब्जी बनाने का टाइम तो पनीर डाल दीजिए, वो भी रेडी हो जाए। इसमें पनीर, अंडा, आलू मटर, बैगन, कोई भी सब्जी आपको बना के अच्छे से रेडी हो सकती है primix में। और देखिए, जब तक ये तेल छोड़े तब तक अच्छे से कुक करूंगी। सब्जी डालने के बाद लगभग 5 से 7 मिनट में इसे कुक करेंगे। और हाँ, नमक मिर्ची सब इसमें रहता है, कुछ भी नहीं आपको एक्स्ट्रा डालना पड़ता है, कुछ भी नहीं। बस आपकी जितनी सब्जियां हैं उसी के अनुसार थोड़ी सी नमक पड़ती है। अगर आपको लगे तो बाद में थोड़ी सी सब्जी टेस्ट कर लीजिए, नमक डालिए। तो फिर मिलते एक नई।